नमस्ते, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे OVULATION के बारे में कि कई पेशेंट्स पूछते हैं कि OVULATION समय पर क्यों नहीं होता, Follicle अच्छे से या ग्रो नहीं करता, या बनता ही नहीं, या फिर वो टाइमली रप्चर नहीं होता। इन सही बातों के बारे में इस आज हम वीडियो में बात करेंगे। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स या नोन लोगों को इसको शेयर कीजिए ताकि ये नॉलेज जो है, ये जो ट्रीटमेंट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड हो सके, वो भी Ayurvedic Treatments का फ़ायदा उठा सकें। तो हम बात करते हैं OVULATION के बारे में। ऐसे क्या फैक्टर्स हैं, ऐसे क्या कारण हैं जिसकी वजह से OVULATION टाइम पर नहीं होता या Follicle टाइम से ग्रो नहीं करता। तो सबसे पहला तो हमारा खाना पीना टाइम पर ना होना, हेल्दी फूड ना लेना या फिर जंक फूड ज़्यादा लेना, समय पर ना खाना, रात को बहुत ले देर से खाना खाना। इसके अलावा जो हमारा रूटीन है उसमें लेट नाइट सोना, सुबह देर से उठना। इसके साथ साथ ही जो टाइमिंग्स हैं स्लीप के, मतलब रात को सात से आठ घंटे की आपकी नींद होनी चाहिए, एडिक्वेट स्लीप होनी चाहिए, वो ना होकर बहुत देर से सो रहे हो। बेस्ट टाइम जो बोला गया वो रात को दस से लेकर सुबह छः बजे तक की आपकी नींद होनी चाहिए। आठ घंटे अगर आप सो रहे हैं उसमें भी अच्छी नींद लेना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं हो रहा, आप रात को बारह एक बजे सो रहे हैं, सुबह आठ नौ बजे उठ रहे हैं, तो वो सारा डिस्टर्बेंस जो होता है वो OVULATION को या ओवम Follicle के बनने को बहुत ही ज़्यादा हैम्पर करता है। इसके अलावा कुछ बैड हैबिट्स अगर आपको हैं, जैसे टोबैको च्यूइंग या फिर स्मोकिंग, अल्कोहल या फिर कैफ़ीन का ज़्यादा यूज़ करना, तो इस तरह की चीज़ें भी बहुत ज़्यादा ही हैम्पर करती हैं, बहुत ज़्यादा ही Follicle के बनने को बहुत ज़्यादा ही मतलब वो असर करती हैं इसके ऊपर। तो इन सब बातों का आपकी आपको ध्यान रखना है। इन सब कारणों की वजह से ही हमारे जो हॉर्मोन्स होते हैं प्रॉपर सिक्रीट ना होकर और फिर वो Follicle की ग्रोथ को हैम्पर करते हैं। इसके अलावा हार्मोन्स बैलेंस ना हो, और हार्मोन्स बैलेंस क्यों नहीं होते, उन्हें आप नेचुरली कैसे बैलेंस कर सकते हैं, इसके ऊपर हमारा एक अलग से वीडियो है, तो वही आप उसे देख सकते हैं जिसमें सारा कुछ डिटेल में बताया गया है। अब हम बात करेंगे कि अगर आपका Follicle टाइम पर नहीं बन रहा तो आपको उसके लिए क्या-क्या घर पर आपने कर सकते हैं या फिर आप क्या Ayurvedic Treatments आप ले सकते हैं। तो सबसे पहला तो ये कि आपको अपनी डाइट को सुधारना है। अगर आप जंक फूड ले रहे हैं तो उसे आपने कम करना है या बंद करना है। टाइमली खाना खाना है, टाइम पर सोना है, अच्छी नींद लेनी है। रात को दस से लेकर सुबह पाँच से छः बजे तक आपको सोना चाहिए। सुबह जल्दी उठकर आपको योगा, मेडिटेशन करनी चाहिए, वॉक करनी चाहिए। इससे भी आपकी जो ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होकर Follicle ग्रोथ अच्छी होती है और साथ-साथ ही उसका टाइमली रप्चर भी होता है। मेडिटेशन की वजह से अगर कोई स्ट्रेस फैक्टर है जिसकी वजह से आपको दिक्कत आ रही है तो स्ट्रेस फैक्टर कम होता है, उसके लिए भी आपको ध्यान में रखना है कि मेडिटेशन करें। इसके अलावा कुछ चीज़ें जो आप कर सकते हो रेगुलरली, तो वो ऐसे है कि आपको नाक में ऑयल डालना, इसे नस्य कहा गया है। नाक में आप एक एक ड्रॉप दोनों साइड या दो दो ड्रॉप्स दोनों साइड, दोनों नाक में आपने ड्रॉप्स डालनी है।
और वो आप यूज़ कर सकते हैं घर में कोई भी ऑयल, जैसे अगर सरसों का तेल है या नारियल का तेल आप यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ मार्केट से आप अणु तेल यूज़ कर सकते हो लेकर। तो इसको करने से क्या होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड स्टिमुलेट होता है, जिसकी वजह से अगेन हार्मोन्स आपके प्रॉपरली सिक्रीट होने शुरू होते हैं और OVULATION में फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा आपको नेवल में ऑयल लगाना है, जिसे नाभिपूरण भी कहा जाता है। आप एक ड्रॉप ऑयल की सिर्फ लगा सकते हैं, ये चार पांच ड्रॉप्स लेकर आप उसे भी अच्छे से मसाज वहाँ पर कर सकते हैं नेवल में। इसके अलावा नेवल के निचले हिस्से में, जो नेवल से लेके निचला हिस्सा लोअर एब्डोमेन कहा जाता है, वहाँ पर आपने तिल के तेल से मसाज करनी है। और इस मसाज के करने की वजह से वहाँ का जो एरिया है वहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और इसकी वजह से ओवरीज और यूट्रस उसके आसपास के सारे एरियाज़ में स्टिमुलेशन मिलती है और अगेन उसकी वजह से हार्मोन्स का सिक्रीशन अच्छा होता है, Follicle अच्छा ग्रो करता है, टाइमली रप्चर होता है। इसके अलावा आपने ये भी ध्यान में रखना है कि आपको अगर पेट साफ प्रॉपर नहीं हो रहा, आपका रेगुलर रूटीन ठीक नहीं है, तो आप हर रोज़ रात को गर्म दूध के साथ में एक चम्मच कैस्टर ऑयल ले सकते हैं, गर्म पानी से भी ले सकते हैं। और ऐसा आप रेगुलर करेंगे तो आपका जो मोशन है वो सुबह क्लियर होकर अपान वायु की जो दुष्टि है, अपान वायु की जो नॉर्मल फंक्शनिंग है वो अच्छे से होती है और इसकी वजह से अगेन फिर जो Follicle बनता है उसकी ग्रोथ में अच्छा फ़ायदा मिलता है। जो सारी ट्रीटमेंट्स आपने करनी है, ये सारी जो बातों का आपने ध्यान रखना है। अगर तो आप कोई अपनी infertility Treatment नहीं ले रहे हैं तो आप पूरा महीना इसको कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को आप कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो। लेकिन अगर आपको infertility के लिए ट्रीटमेंट ले रहे हो तो फिर आपने OVULATION से पहले के दिन यानी 12 से 15 दिन तक ये सारा का सारा, जैसे नस्य हो गया, नाभिपूरण हो गया, लोअर एब्डोमेन मसाज और कैस्टर ऑयल, ये सारी चीज़ें आपने सिर्फ शुरू के 12 से 15 दिन तक ही करनी है। उसके बाद के टाइम पे OVULATION के बाद में नहीं करनी है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। धन्यवाद।